हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो में लेकर आई हूं आज 2018 में प्रकाशित सभी चर्चत पुस्त के और उनकी लेकों के नाम तो आपको पता है कि एक्जाम में यह पूछा जाता है एक तो आपका रहता है जो हिस्ट्री और साहेत से रिलेटर किताब होती है उनके बारे में प जो भी मुस्ट पॉपलर बुक्स हैं तो मन्तवाइस कर दिया तो आपको लर्न करने के लिए ज्यादा असान हो जाएगा ऐसा मैंने इसलिए किया है क्योंकि अगर मैं एक अठा एक साथ साथ सतर किताबों की नाम लिख दूंगी तो आप 10 तक तो बड़ी इंट्रेस्ट से पढ़ेंगे और उसके बाद फिर सिर्फ और रीडिंग रहेगी ना तो आप उसमें कुछिप याद होने वाला होगा और आप बहुर हो जाएंगे तो इसलिए मैंने मन्तवाइस बिल्कुर इसको एरेंज करके रखा है वीडियो बहुत ही साथ इंट्रेस्टिंग और यूस करिंटफ आफ्यर में हम इसे पढ़ेंगे कियो कि अब आपको दिसम्बर का बताउंगी तो आप कहां से आ गया तो रीजन यही है कि वह आपको दिसम्बर की करिंट आफैर में पढ़ा जाएगा तो मतलब चर्चित जन्वरी में चर्चित किताब इना कि प्रकाशित तो दे यहां पर यहां पर देख सक् यह जौब का शुर्ब हैं और यह जय लंगी चूंपे द्यान करना त्विल आपको इस यहां और मैं झाल नवां टारा की हवरारंस को एस ब्सक्राएं त्थ ॉस्य। बुक का नाम है आपका Sense and Solidatory तो Sense and Solidatory बुक जिसको लिखा है Jean Rose ने Sense and Solidatory अब यह जो है वो एक इंडियन राइटर का है तो अभी यहाँ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा The Bengalis किस ने लिखा है सुधीप चक्रवर्ती ने लिखा है यह आप देख सकते हैं आप इनकी फोटो The Bengalis लिखा है सुधीप चक्रवर्ती इसे लर्न कर लीजिए चुकि यह इंडियन राइटर का है अब ये फिर अगीन इंडियन राइटर कहा जाता है आप देख सकते हैं यहाँ पर यह बुक का फ्रंट पेज तो इसको लिखा है अनिरुद कृष्णा जी ने अनिरुद कृष्णा तो इसको आप याद करिए अनिरुद कृष्णा याद करते चीलिए मेरे साथ ठीक है अनिरुद कृष्णा द ब्रोकें लैडर फिर यहाँ पर आ जाता है आपका नेक्स्ट वाट हैपंड वाट हैपंड की राइटर है हिलैरी रोदम क्लिंटन हाला कि इंडियन राइटर नहीं है तो इतना जादा इस एक्जाम के लिए मतलब हाई लेवल की एक्जाम के लिए इंपॉर्टन हो सकते है इसलिए मैंने इंट्रूट किया है ताकि वीडियो सभी के लिए यूसफुल हो चाहे कोई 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 किसी भी कॉम्पूर्टेटिव एक्जाम की प्रप्रेशन कर रहे हो लेकिन और 6,500 शिक्ट भर देख लिए जो अधीर मेरेकल डेहा देख सकते है बुक का का फ्र》ंड कोई देशियं मेरेकल की और रहेहन राइटर तो आपको याद करना होगा देशयं मेरेकल कि मेह पर अध Daniiot फ्री опять पेस कवर देख सकते हैं, conflicts of interest आते हैं, next पे तो आपका आजाता है inside parliament inside parliament ये इस book का front cover और इसको लिखा है Derek O. Brian ने Derek O. Brian inside parliament फिर आपका the new wealth of nations इसकी important है क्योंकि इस country से related है और again ये Indian writer ने लिखा है इसको जरूर याद कर लिजे ये important है इसको जरूर याद कर लिजे आगे बढ़ते है river of life, river of death river of life and river of death देखी यहाँ पे river रिवर बनी है पूरे इसको लिखा है कि इसने विक्टर मैलट ने लिखा है river of life, river of death, विक्टर मैलट चलिए आगे बढ़ते हैं मार्च पे आते हैं अगर आपको यह पसंद आ रहे हैं तो अभी के अभी लाइक कर दीजें वेट मत करें कि वीडियो खतम हो फिर आप इसको लाइक करें लाइक कर दीजें खतम होने के बाद तो फिर उसको कमेंट करना एंड शेयर करने वाला काम आ जाता है खतम हने के बाद आप शेयर करें गदोस्तों के साथ अभी लाइक करें यह ने कि आप देख लीजिए ऑन्य ने लिखा रहे लिखा है बड्ल लिंटिनर ने लिखा है चाइना ऐंडिया वार आप यहाँ पे front cover देख सकते हैं China's India War तो यह China और India War पर डिपेंड हो जाती है इस बूप ठीक है पर based हो जाती है तो बरटेल लिंटनर इनके writer है मैं ज्धा वक्त उसी book को दे रही हूँ जिसके Indian writers है, पर आपको पता सब होना चाहिए India Turns East इंडिया टंस फोड़े देखिए वॉर्ड में इत्वी सारे बोक्स लिखी गईलें किन यहां पर मैंने वही इंडिया से रिलेट करती हैं कर इंडिया पर सब्छाइस में इंडिया के उपर लिखी गई है थीचे इंदिटे मोई बताया ग ine चीज़े आपके एक्जाम के लिए इंडिया इंडिया पर बाकी तो फिर इतने सारे बूक्स हैं तो यही रीजन है कि जो विदेशी राइटर्स हैं वो उनकी भूक्स में मैंने इंट्लूट किया क्योंकि बेस्ट वो इंडिया पर हैं now the Supreme Court of India ये भी बहुत important है ठीक है भले ही इसके राइटर इंडियर नहीं तो आपके Supreme Court of India अच्छा ये राइटर इंडियर क्या हूं है जार्ज एच गेड़ बॉइस ठीक है जार्ज एच गेड़ बॉइस इसके राइटर है Supreme Court of India The Beginnings चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स जी एंड डेवी ने लिखा है The Crisis Within जी एंड डेवी याद कर लीजिए The Crisis Within जी एंड डेवी फिर आगे बढ़ते हैं तो Here India's Goals जिसको लिखा है डाइने कॉफे ने Danny Coffee Hair India Goes Danny Coffee ओके यह है यह वह लगा होना चीए तो यह लगा कोई मीनिंग यह यहां पर लेवी इंड पर तो अब है आप्टरल पर तो अभी यह पर देखे कुछ important books आ रही है जैसे why I am a Hindu why I am a Hindu मैं Hindu क्यों हूं इसको लिखा है शर्ची थतूर जी ने तो काफी ये चर्चा में बने रहते हैं आपको न्यूस चैनल वगेरा में आते रहते हैं तो इनकी book का नाम है why I am a Hindu आपको पता होना ही चाहिए इसको लर्न कर लिए जबी क्या भी नेक्स्ट जो है The Hungry Empire जिसको लिखा है लिजी कॉलिंगम ने लिजी कॉलिंगम ने नेक्स्ट बुक है आपकी The Growth Delusion The Growth Delusion जिसको लिखा है डाविट बिलिंग ने अब यह आ जाता है आपका अगें इंडियन राइटर की बुक चैना टाउन डेज चैना टाउन डेज जिसको लिखा है रीता चौधरी ने चैना टाउन डेज रीता चौधरी नेक्स्ट आपका अगें किलेश भट्टा चार्जी ने लिखा है एन अन फिनिश्ट रिवाल्योशन एन अन फिनिश्ट रिवाल्योशन ठीक है एन अन फिनिश्ट रिवाल्योशन लिखा है किश्याल ने किश्याल भट्टा चार्जी ने ठीक है थोड़ा सा डिफरेंट न नेक्स्ट आपका मई में आ जाते हैं संजय मांजरेकर ने लिखा है इंपर्फेक्ट इंपर्फेक्ट बुक की राइटर कौन है तो वो है संजय मांजरेकर बैलेट 10 episodes that have shaped India's democracy बहुत ही important book है ये बहुत important book है बैलेट 10 episodes that have shaped India's democracy रीता चौदरी ने लिखा है ये बिक शायद by mistake लगी है ठीक है तो इसको भी रीता चौदरी जी नहीं लिखा है और ये important हो जाता है इसको लेकर थोड़ी सी मुझे यहां पर हो रही है किसी किसमें लिखा है बैलेट तो इसको अभी आप इसको यहां पर मैं किसन को cross कर रही हूं और इसके writer कौन है यह मैं आपको comment box पर comment करके pin करके बता दूंगी ठीक है चुकि मुझे भी थोड़ी सी confusion हो रही हो मैं अब हो सकता है by mistake यह क्लियर हो रहा है कि मैंने by mistake लगाई कि by mistake नेम रहा गया आगे बढ़ते हैं a century is not enough a century is not enough this is important ठीक है और इसको लिखा है सौरव गांगली ने the century is not enough सौरव गांगली ने next है आपका centro the car that built a company centro that a car that built a centro car होती ही पता है आपको बू सबने देखा होगा इसको लिखा है इस बूक को लिखा है बी वी आल सुबू ने बी वी आल सुबू ने लिखा है अले the car that built a company only child¡ only child lookout book की writer है रियान नोन नैवन रियान नोन नैवन आपक की र्यांट रियान नैवन ली पाकिस्तान अंडर सीज इस बुक की राइटर है आपकी मदीहा अफजल मदीहा अफजल इस राइटर ऑफ पाकिस्तान अंडर सीज नेक्स्ट आपकी वुका जाते हैं रेडी टू फायर रेडी टू फायर की राइटर नम्भी नारायनन तो नम्भी नारायनन इसके राइटर ह ये डैडी टू फायर के पिर आ जाते हैं आप तो स्प्लिट्स लाइफ इस्प्लिट्स लाइफ यह आप देख सकते हैं आप जिसकी राइटर है तसलीमा नस्रीम तसलीमा नस्रीम next है आपका the free voice रवीश कुमार है रवीश कुमार आपको पता होगा कि बहुत ही जदा कौन है वो आपको पता होगा आप बीटी सी कर रहे हो तो आपको definitely पता ही होगा कि रवीश कुमार जी कौन है तो यह थोड़ा से important हो जाता है तो इन्हों ने लिखा है कौन सी कुछ the free voice ओके the free voice रवीश कुमार आगे बढ़ते हैं जुलाई का देख लेते हैं factfulness factfulness के writer है Hans Rossling ठीक है factfulness Hans Rossling next है आपका आशीश रे ने लिखा है आपका let to rest let to rest आशीश रे आगे बढ़ते हैं बेना time waste किये night of happiness night of happiness की writer है ताबिश खैर ताबिश खैर and the fever की writer है सोनिया सा देखे जो भी इंडियन writers मिल रहे हैं उनको आप याद करते चलिए the fever सोनिया सा the fever सोनिया सा और night of happiness ताबिश खैर आगे बढ़ते हैं Michael Ondaatji ने लिखा है warlight आगे बढ़ते हैं इसके साथ ही अब यह देखे फिर से आप का जाता है इंडियन writers की book all the life we never lived all the life we never lived अनुराधार रॉय ने लिखा है all the life we never lived अनुराधार रॉय broken peace in nuclear environment broken peace in nuclear environment मुईद यूसूफ इसके writer है मुईद यूसूफ आगे बढ़ते हैं clouds clouds की writer है चंद्रहास चौधरी चंद्रहास चौधरी is the writer of clouds नेक्स्ट आपका आजाता है people versus democracy people versus democracy तो यह आपका यश्चा monk ने लिखा है इसको there and back there and back इसके writer है आपके steward's garden steward's garden is the writer of there and back there and back then September पे आते है देखिए इसमें से हो सकते है कि आपको लगी useless हो लेकिन actually क्या है कि आप सिक्षिक भरती परी की परिक्षा दे रहे हैं तो इसमें क्या Indian writers के books जाद important है लेकिन अगर आप other किसी competitive exam की भी तयारी कर रहे हैं तो फिर क्या यह सारी जितने भी इंडिया से या इंडिया के प्लिटिक से टमोक्रेसी से कोर्ट पे बेज़्ड है तो वो सारे इंपॉर्टन जाते हैं नेक्स्ट आप का आता है अनीता गैट्स बेल अनीता गैट्स बेल यह बुक की राइटर है आपके अरून शौरी है इलिबरल इंडिया आपकी इसकी राइटर है छिदानन्द राजगट्टा इलिबरल इंडिया नेक्स्ट है आपका चिनमे तुब्बे ने लिखा है इंडिया मुविंग देखिया आप जहाब में वही इंक्लूट की है जो इंडिया पर जादा बेस्ट है ठीक है चिनमे तुब्बे वर्किंग विद मुस्लिम इसकी राइटर है आपकी फरहनकवी फरहनकवी वर्किंग विद मुस्लिम राइज एंड किल फर्स्ट राइज एंड किल फर्स्ट की राइटर Ronan Bergman और यह important जाता है वका the most dangerous place क्योंकि Indian writer है Srinath Ragwan the most dangerous place Srinath Ragwan next book पे आते हैं आपके next month पे तो October Brothers of Brothers of the Gun Brothers of the Gun writer आपके combined writer है इसके Marwan Hisham और Moli Krabappel Krabappel ठीक है so next आपका है Cristiano Andleo इसके writer है आपके Jimmy Burns Cristiano Andleo यह आप इसका cover देख लीचे एक बार writer है Jimmy Burns Kitty Jwar Kitty Jwar की writer आपकी Daman Singh याद ना चाहिए आपको Polite Society this is important Polite Society इसके writer है आपके Mahesh Rao Mahesh Rao is the writer of Polite Society Raisin Kashmir Raisin Kashmir के writer आपकी David Deodas David Deodas Raisin Kashmir November पे आते हैं बस अब अपने इत्ता देखी लिया तो एक दू मन्द का बिल्कुल छोड़ीगा नहीं वो भी आप complete कर लीजें फटापर से हम लोग एक मिल्ट पर complete करते हैं Mission overseas writer है Shushan Singh Mission overseeing Shushan Singh Advise and decent Advise and decent यहाँ इसकी writer हो जाते हैं आपके Why we ready रश्मी सकसेना ने लिखा है She goes to war She goes to war ठीक है Women Empowerment पे based है यह book तो She goes to war रश्मी सकसेना जी ने लिखा है Next आपका आ जाता है Tasleemah Nasreen ने लिखा है आपका splits A life Splits A life Next आपका The Indian Spy Mihir Bos The Indian Spy Mihir Bos Again यह इंडिया पे based था फिर आ जाते हैं अगली में I mean December में तो यह आपका fear Fear के writer है Bob Woodward Inside the mind of She Jipning यहाँ पे इसके writer हो जाते हैं आपके Francois Bogan Francois Bogan Next देखते हैं हम Jay Ram Ramesh Jay Ram Ramesh यहाँ पे आप एक देख सकते हैं और book का front cover देख सकते हैं तो इन्होंने क्या लिखा है Intervined Life Intervined Life इन्होंने लिखा है Jay Ram Ramesh जी ने Next आपका नंदनी सुन्दरी ने लिखा है The Burning Forest यह आप देख लीजेए पिक में जंगल जल रहे हैं ठीक है जिसकी चर्चा जादा रही है जो चर्चत किताबे थी पूरे 2018 की उसको मैंने आपको यहाँ पे नाम और writer बता दी है मैंने books दिखा भी दी है अब तो वीडियो आपको पसंद आई गया होगा तो आप लाइक कर दीजिए और शेयर करिए ठीक है